वाह रेड कलर की भिंडी कितनी प्यारी लग रही हैं देखने में। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी होती हैं।
Hello everyone, welcome back to our channel. मेरी पूरी कुक स्पॉट फैमिली, आप सभी स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें और खुश रहें, यही मेरी अभिलाषा है। और आज का व्लॉग तो वाकई बहुत स्पेशल है। स्पेशल इसलिए मैंने बचपन से लेके आज तक हज़ार बार खाई होंगी भिंडी, लेकिन आज जो भिंडी हमारे घर आई है वैसी भिंडी ना मैंने पहले कभी देखी थी, ना ही मुझे जानकारी थी। जैसे ठीक है, शिमला मिर्च हमें पता है कि हम रेगुलर ग्रीन खाते हैं, लेकिन दुनिया में लाल पीली भी होती हैं, ठीक है, रेड और येलो कैप्सिकम। लेकिन भिंडी जो हम बचपन से लेके अभी तक बुढ़ापे तक <laughs> ग्रीन कलर की खाते चले आ रहे हैं, अपने बच्चों को भी खिलाते चले आ रहे हैं, उनको भी शौक हो गया है, भिंडी फेवरेट सब्जियों में से है। लेकिन एक ही रंग पता था हमें उसका, ग्रीन। लेकिन क्या आपको पता है रेड कलर की भिंडी भी आती है। मैं तो एकदम से चक्काचौंध, हैरान परेशान एकदम से। कल जब सब्जी आई तो गुप्ता जी ने बोला, मीनू आज लाल कलर की भिंडी है। मैं कुछ काम कर रही थी, मैंने कहा क्या मतलब, कई बार होता है ना हम कुछ बात कहें पतियों से वो भी अनसुना कर देते हैं, कई बार वो लोग <laughs> कुछ बात कहते हैं हम भी इतना ध्यान नहीं देते, लेकिन कुछ बातें ऐसी होती है जिसमें कान खड़े हो जाते हैं। उन्होंने कहा लाल भिंडी आई है मीनू आज, है लाल। फिर जैसे ही वो पैकेट में मैंने देखा, मैंने कहा सच्ची में ये तो लाल लाल है, अरे ऐसी भिंडी तो हमने आज तक नहीं देखी। यहाँ तक कि हम रेलवे क्वार्टर्स में भी रहे, हमने भिंडी उगाई भी। भिंडी हमारे यहाँ वो जो पाचोरा में हम रेलवे क्वार्टर्स में रहते थे, वहाँ पर थोड़ा सा प्लॉट खाली जैसे आगे नहीं होता रेलवे क्वार्टर्स में, तो हमने भिंडी भी लगाई थी और भिंडी भी आई थी, हमने अपने घर की भिंडी भी खाई है। मतलब वो वाला भी अलग ही क्रेज़ होता है कि आपने खुद से उगाई भिंडी और खा रहे हैं घर की उगी हुई। लेकिन ये जो रेड कलर की भिंडी है, फिर मैंने फटाक से उस रेड लाल भिंडी गूगल महारानी जी से जांच पड़ताल की तो पता चला ये काफ़ी लाभकारी हैं, मधुमेह और कैंसर वगैरह रोग के लिए बहुत ज़्यादा हेल्दी हैं। और आम भिंडियों से इनका प्राइस थोड़ा बढ़ के रहता है क्योंकि ये गोरी है <laughs> मतलब ये लाल है। तो आज यही भिंडी बनने वाली है। बनने के बाद इसका टेस्ट कैसा है, बनती कैसी हैं ये ये भी पता चलेगा आगे वीडियो में, ज़रूर देखिएगा। मैं इसका ऑनेस्ट रिव्यू भी दूंगी। <laughs> फ़िलहाल मैं बहुत खुश हूँ। और भिंडी आई है, ये लाल भिंडी, ये तो बननी ही है। और गुप्ता जी को सब्जी लेते समय मन कर गया कि बैंगन ले ले, मैंने तुम बैंगन की सब्जी नहीं बनाती हो, और बैंगन शुभम को पसंद नहीं है, अब क्या ही करो, जैसे तैसे बना बना के भरित बना बना करके उसको बेचारे को शौक पाला है हमने बैंगन का। हालांकि वो बचपन से बैंगन के सख्त खिलाफ रहता था, कुछ और मिले वो खा लेगा, यहाँ तक कि दही रोटी खा लेता था। अब बेचारा जैसे जैसे बड़ा हो रहा है तो कॉम्प्रोमाइज़ करना सीख रहा है अपनी मम्मी के साथ कि जो है मम्मी जो बना रही है वो उसे खाना है, तो बेचारा भरता खाना तो सीख गया है। लेकिन आज भी अगर मैं आलू बैंगन की सब्जी बनाऊंगी ना, तब वो बैंगन साइड कर देगा और आलू खाएगा थोड़े बहुत तो इसलिए दोनों ही सब्ज़ी बन रही है। एक तो बेटे की पसंद के लिए, क्योंकि पसंद क्या, बैंगन उसे नहीं खाना, इसलिए भिंडी बनेगी बनेगी। और ये लाल भिंडी बनाने के लिए मैं बहुत एक्साइटेड हूँ। और गुप्ता जी लाए हैं इतने शौक से बैंगन तो फिर बैंगन ही बनाएँगे। अब बड़े से तारीफ़ भी करें देखो मीनू छोटे छोटे से हैं, चिकने हैं, ये ज़्यादा मोटे नहीं हैं और इनकी सब्ज़ी अच्छी बनेगी। तो हमने कहा ठीक है, अब बनेगी तो बनाना ही है। <laughs> तो बैंगन भी बनाऊँगी मैं और भिंडी भी। आइए देखते हैं आज का व्लॉग। और हाँ यार, मेरे व्लॉग देखते समय आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर किया करिए, ठीक है? आइए शुरू करते हैं। और वीडियो में आज कमेंट में ये ज़रूर बताना है कि किसने किसने मुझसे पहले <laughs> ये लाल भिंडी कभी खाई भी हैं, ठीक है? क्योंकि मैं मैं पहली बार खा रही हूँ, आप में से बहुत से लोगों ने पहले भी खाया होगा, देखा तो होगा एटलीस्ट बनाया हो चाहे ना बनाया हो, मैंने तो देखा भी पहली बार है, इसलिए कमेंट में ये ज़रूर बताइएगा। और फिलहाल इनको मैंने शाम को ही धो के सब रख दिया था, अब अच्छी खासी ये ड्राई हो चुकी हैं।
शाम के सात बज रहे हैं और रात के खाने की तैयारी का अब मैंने सोचा है। आजकल मैं लेट ही शुरू करती हूँ, ये भी रहता है ना कि बन भी जाए, इनको खाना नहीं होता है। भिंडी को ऊपर और नीचे से जैसे कि हम ग्रीन भिंडी में निकालते हैं, वैसे ही मैंने बिल्कुल ज़रा ज़रा सा पार्ट निकाला है। और अंदर से जब मैं कट करती जा रही हूँ तो मैंने ये नोटिस किया कि इस भिंडी में बीजे कम हैं, ऐसे गोल गोल वाले दाने नहीं हैं और अंदर से ग्रीन है। कड़ा पैन में मैंने सरसों का तेल गरम करके अजवाइन डाली है, हरी मिर्ची डाली है और फिर प्याज डाली है। प्याज ज़्यादा सी ली है, दो बड़ी गांठ प्याज और भिंडी के हिसाब से प्याज को लेना है। थोड़ी प्याज ज़्यादा रहेगी तो अच्छा रहेगा। प्याज भुनने के बाद हल्दी पाउडर डाला है और इसके बाद हमने ये छोटी छोटी भिंडी काटी है। शुरुआत मैंने भिंडी काटने की की थी, तब मैंने बड़े बड़े लंबे लंबे पीसेस कट किए थे। अगर आपने स्टार्टिंग में देखा हो, एक दो पीसेस जब मैं कट कर रही थी। फिर पीछे से आए गुप्ता जी, अरे मीनू छोटी छोटी भिंडी काट के बनाना वो ज़्यादा अच्छी लगती हैं सबको, बच्चों को तो लगती ही थी, मैं हमेशा ही बोलती हूँ, इसीलिए मैं जब भी भिंडी बनाती हूँ एक ही तरीका होता है। कई बार कमेंट्स में भी आता है, आप दही डाल के बनाएं, मलाई डाल के बनाएं, थोड़ी लंबी काट के बनाएं, थोड़ी ग्रेवी बनाएं, लेकिन इन लोगों को ऐसा ही पसंद है। फिर लास्ट में मुझे वही बनाना होता है जो सबको खाना होता है। भिंडी को मैंने ढक के पहले भूना था, फिर इसमें धनिया पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर और नमक डाला है लास्ट में और अच्छे से मिक्स कर दिया। और ऐसी ही फ्राई फ्राई भिंडी ही खाना पसंद करते हैं बच्चे भी और उनके पापा भी, तो वैसे ही बना ली है मैंने। फिर क्या ही करूँ, खाना तो इन्हीं लोगों को है ना। <laughs> रेसिपी के लिए कुछ बन जाए और भर में ना खाएं लोग तो भी तो अच्छा नहीं लगता। अब कढ़ाई पे सरसों का तेल गरम किया है और ये पंच फोड़न है जिसमें राई, जीरा, सौंफ, मेथी और कलौंजी और इसके बाद बारीक कटी हुई लहसुन डाली है, हरी मिर्ची डाली है और इसके बाद डाली है हरा प्याज, स्प्रिंग अनियन और हींग भी डाली है। इससे पहले कि मैं भूल जाऊँ, डब्बी सामने रखी थी तो हींग भी डाली और मिक्स किया। अभी इसमें मैंने डाला है अदरक कद्दूकस किया हुआ और सूखे मसाले जैसे कि हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और लाल मिर्ची पाउडर और उसके साथ ही थोड़ा सा होममेड गरम मसाला भी। ये चारों सूखे मसाले डाल करके अच्छे से मिक्स कर दिया है। प्याज आप रेगुलर प्याज डाल सकते हैं, चूँकि हरे प्याज आई थी तो मैंने वही मिक्स किया है। और इसमें डाला है टमाटर, साथ ही नमक डाल दिया है जिससे टमाटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाए, क्योंकि मैंने सारी तैयारी कर ली है आलू Baigan ki sabji के लिए। ये मैंने आलू, एक आलू, थोड़े से हरी मटर और बैंगन काट करके धो के और ये डाल दिया मसाले में, अच्छे से मिक्स कर दिया है पूरा। तो आलू, बैंगन, मटर, टमाटर ये सब पूरा अच्छे से मिक्स करके कुछ मिनट पहले भून लेंगे। लास्ट में थोड़ा सा पानी डालेंगे, वन फोर्थ कप तो नहीं लेकिन उससे भी कम है ना, तीन चार चम्मच जितना। तो जैसे ही पानी डाला तो एकदम से वो भाप सी आती है, ढक दिया, भाप में ही फिर ये सब्ज़ी पक जाती है। हल्की सी लटपट सी रहेगी, ड्राई एकदम ही ड्राई नहीं रहेगी और एकदम गीली वाली भी नहीं। धीमी आंच में सब्ज़ी पक ही रही थी कि फिर मैंने आटा लगाया है और फरमाइश आई है कि पराठे खाए जाएंगे, क्योंकि आटा गूँथने से पहले मैं पूछ लेती हूँ क्या बनाना है, रोटी या पराठे। तो मैंने गेहूं का आटा तैयार किया है और अभी सब्ज़ी पक चुकी थी, मैंने कटा हुआ धनिया पत्ता डाल करके मिक्स कर लिया है। अब सब्जी रेडी है, ढक करके इसको साइड में रख दिया है और पराठे बनने शुरू। पहले एक पूरी बॉल बेल ली है, उसके बाद उसमें तेल लगा करके या घी लगा करके आप फोल्ड करेंगे, वही ट्रायंगल शेप के पराठे बन रहे हैं। एक दिन एक कमेंट था कि आपके पराठे तीन कोने ऐसे तिकोने नहीं दिखते हैं लेकिन ट्रायंगल होते हैं, तो पता नहीं फिर मुझे हंसी आई। मैंने आज जानबूझ के उसको तीन कोने निकालने की कोशिश करी। अक्सर ही मैं फोल्ड करती हूँ लेकिन फिर वो गोल बन जाता है पराठा, मतलब बेलने की वजह से शायद आज मैं सारे कोने ऐसे लाइन से यूँ यूँ खींच रही थी बेलन से कि वो तीन कोने दिखने चाहिए। और परत लगाने से पराठा बहुत ही ज़्यादा कागज़ी और वैसे कैसे क्रिस्पी क्रिस्पी लगता है। और पराठा अच्छे से सिक गया है, दो प्लेट्स रेडी हो चुकी हैं। शुभम को मैंने कहा है कि भाई आज तुम Baigan ki sabji खाने की <laughs> भी कोशिश करो थोड़ा थोड़ा करके, ताकि ये दोबारा तिबारा बनती रहे सब्जी। अब गिनती के तीन मेंबर रह गए हैं घर में खाने वाले, अब कम से कम ऐसा तो रहे कि जो एक चीज़ बने वो तीनों ही खाएं ना। अगर दो खा रहे हैं किसी एक चीज़ को तो कैसे ख़त्म होगी वो। तो फिर कह रहा हाँ खाएंगे। और बस इन लोग का खाना हो रहा है। तो जबकि फरमाइश आई थी पराठे की, तो मैंने भी एक शर्त रखी थी कि गरम गरम इसी टाइम पे खाना होगा, ये नहीं कि तुम सेंक के रख दो हम बाद में खाएं। तो फिर क्योंकि रोटियां तो घी लगा के कैसरोल में रख भी दी जाएं, पराठे में फिर मज़ा ख़राब हो जाता है। वो तवे से उतरे पराठे अच्छे लगते हैं। वैसे भी सुबह टिफ़िन में सब ठंडा ही मिलता है। आज का वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, पसंद आएगा तो लाइक भी करिएगा। Thanks for watching, bye bye.